6 अपरेल वर्ष 1896 को युनान की राजधानी एथेंस में पहले ग्रिश्मकालिन ओलंपिक का आयोजन हुआ था यह आधुनिक युग में आयोजित होने वाली पहली अंतराश्ट्री ओलंपिक खेल प्रतियोगिता थी इस ओलंपिक में 14 देशों ने शिर्कत की थी प्राचीन युनान ओलंपिक खेलों का जन्मिस्थान रहा है इसलिए एथेंस आधुनिक खेलों के उध्गाटन के लिए सबसे उप्युक्त विकल्प माना गया अनेक बाधाओं और असफलताओं के बावजूद 1896 में उलंपिक का आयोजन एक बड़ी सफलता मानी गई थी यह उस समय तक के किसी भी खेल आयोजन की सबसे बड़ी अंतराश्ट्री भागेदारी थी पाना धिनाईको स्टेडियम वह मुख्य स्टेडियम था जो पहले उलंपिक का गवा बना युनानियों के लिए सबसे मुख्य उनके देशवासी इस्पिरिटिल लुई की मेराथन विजय थी सबसे सफल प्रतियों की जर्मन पहलवान और जिमनास्ट कारल शुमेन थे जिन्होंने चार इस्परधाओं में जीत अरजित की थी इस पहले उलंपिक का समापन 15 अप्रेल को हुआ था